रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO का आज छियासठवां स्थापना दिवस है। हर साल ये दिन एक जनवरी को मनाया जाता है। आइए न्यूज लेंस में जानें DRDO के महत्व और इसकी कार्य प्रणाली के विषय में।
DRDO का स्थापना दिवस हर वर्ष एक जनवरी को मनाया जाता है। रक्षा क्षेत्र में अपने विशिष्ट योगदान से देश को वैश्विक ऊंचाई पर पहुंचाने में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO की अहम भूमिका है। इसकी स्थापना साल उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी, जिसका उद्देश्य अत्याधुनिक और महत्वपूर्ण रक्षा प्रौद्योगिकियों और प्रणालियों में भारत को आत्मनिर्भर और सशक्त बनाना और सशस्त्र बलों को अत्याधुनिक हथियारों और उपकरणों से लैस करना है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन काम करता है। वर्तमान में doctor G Sameer Kamat D R D O के चेयरमैन हैं। DRDO के पास अत्याधुनिक प्रयोगशालाओं का एक समूह है जो रक्षा प्रौद्योगिकी के विभिन्न क्षेत्रों जैसे वैमानिकी, शस्त्र, इलेक्ट्रॉनिक्स, लड़ाकू वाहन, इंजीनियरिंग प्रणालियां, इंस्ट्रूमेंटेशन, मिसाइलें, उन्नत कंप्यूटिंग, सिमुलेशन, नौसेना प्रणाली, लाइफ साइंस, प्रशिक्षण, सूचना प्रणाली और कृषि आदि में काम करता है। रक्षा सेवा के अतिरिक्त DRDO ने कोविड की दूसरी लहर के दौरान भी काफी अहम भूमिका निभाई थी। साथ ही DRDO ने देश की अंतरिक्ष शक्ति को बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई। DRDO ने कई शक्तिशाली रडार से लेकर मिसाइलें देश को दी हैं। वहीं मिशन शक्ति भारत के अंतरिक्ष इतिहास की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक है। मिशन शक्ति की सफलता ने भारत को पूरी दुनिया में अग्रिम पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया, जो अंतरिक्ष में अपनी संपत्तियों की रक्षा करने में समर्थ है। आई जी एम डी पी के अंतर्गत पांच मिसाइलों के सफल परीक्षण ने भारत को नई बुलंदियों पर पहुंचा दिया। इनमें सतह से सतह पर मार करने में सक्षम कम दूरी वाली बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी, सतह से सतह पर मार करने में सक्षम मध्यम दूरी वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि, सतह से आकाश में मार करने में सक्षम कम दूरी वाली मिसाइल आकाश और तीसरी पीढ़ी की टैंक भेदी मिसाइल नाग का भी परीक्षण सफल रहा। अग्नि मिसाइल से बैलिस्टिक मिसाइलों तक के जटिल सफर को भी DRDO ने शानदार बनाया, जिसमें डॉक्टर कलाम ने अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों के विकास और संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। भारत का रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO लगातार नई तकनीकों पर काम कर रहा है। इस कड़ी में DRDO ने कंट्रोल्ड एरियल डिलीवरी सिस्टम का सफल परीक्षण किया। DRDO ने स्वदेश में ही विकसित नई पीढ़ी की सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल प्रलय का भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया। जून दो हज़ार इक्कीस में DRDO द्वारा एक नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि पी का ओडिशा के बालासोर तट पर डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया।
तकनीक के क्षेत्र में DRDO नित नए प्रयोगों की ओर अग्रसर है, जहां वो सेनाओं को सशस्त्र करने की अपनी प्रतिबद्धता पर अडिग है। सरकार के प्रयासों से साल दो हज़ार बाईस में छब्बीस हजार करोड़ रुपए के पांच सी सी एस कार्यक्रम और ग्यारह हजार करोड़ रुपए की पचपन अन्य परियोजनाओं को मंजूरी दी गई। इससे पहले स्वीकृत की गई बत्तीस परियोजनाओं को सफलतापूर्वक पूरा किया गया था। वहीं दो हज़ार बाईस तक DRDO ने एक सौ पैंतालीस टी ओ टी पर हस्ताक्षर किए। I P सुरक्षा के लिए एक सौ साठ पेटेंट दायर किए गए थे और दो हज़ार बाईस के दौरान सौ स्वीकृत किए गए। प्रौद्योगिकी विकास निधि टी डी एफ योजना के तहत कोष की सीमा को दस करोड़ रुपए प्रति परियोजना से बढ़ाकर पचास करोड़ रुपए तक कर दिया गया। वर्तमान में कुल पंद्रह DRDO उद्योग अकादमिक उत्कृष्टता केंद्र D I A C O E स्थापित किए गए हैं, जिनमें एक हजार एक सौ तिरासी करोड़ रुपए की लागत से आठ सौ सड़सठ परियोजनाएं संचालित हैं। DRDO की स्थापना देश को रक्षा प्रौद्योगिकियों और प्रणालियों में आत्मनिर्भर और सशक्त बनाने के उद्देश्य से की गई थी। आज ये संगठन न सिर्फ उन उद्देश्यों की पूर्ति कर रहा है, बल्कि देश को सशक्त करने और सेना।